नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi ने आज जम्मू कश्मीर में रैली को संबोधित करते हुए Congress के चुनावी अभियान की शुरुआत की। जम्मू कश्मीर के Ramban की रैली में Rahul Gandhi ने भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस पर जमकर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने जम्मू कश्मीर के राज्य दर्जे, बेरोजगारी, बिजली समस्या और देश में फैली नफरत पर बात की। Rahul Gandhi ने कहा कि भारत के इतिहास में पहली बार राज्य का दर्जा छीना गया, एक राज्य को खत्म कर दिया गया और लोगों के अधिकार छीन लिए गए। उन्होंने आगे कहा कि पूरे देश में बीजेपी और आरएसएस के लोग नफरत और हिंसा फैला रहे हैं। उनका काम नफरत फैलाने का है और हमारा काम मोहब्बत फैलाने का है। वो तोड़ते हैं और हम जोड़ते हैं। नफरत को मोहब्बत से ही हराया जा सकता है। अंत में मोहब्बत की ही जीत होती है। पहले नरेंद्र मोदी छाती फैलाकर आते थे और अब झुककर आते हैं। हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार Statehood छीना गया है। वैसे Rahul Gandhi ने आज इसी के साथ काफी कुछ कहा, तो आज Rahul Gandhi के जम्मू कश्मीर के दौरे पर चर्चा करेंगे। साथ ही Vinesh Phogat और Bajrang Punia के साथ Rahul Gandhi की कुश्ती पर भी चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आज Rahul Gandhi Jammu Kashmir के दौरे पर पहुंचे, रैली को संबोधित किया और पीएम मोदी पर निशाना साधा। लेकिन Rahul Gandhi का क्या एजेंडा है जम्मू कश्मीर में?
देखिए, Rahul Gandhi ने क्या कहा, हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार यह हुआ है कि किसी राज्य को का उसका दर्जा छीना गया है, मतलब राज्य से यूनियन टेरिटरी बनाई गई है। लेकिन हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ था जब देश के अंदर एक दूसरा देश बनाने की पहल हुई थी। ये इन्हीं के परनाना जी थे, जवाहरलाल नेहरू, जिनके समय में ये हुआ था कि जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा तो होगा, लेकिन कैसा हिस्सा होगा? जम्मू कश्मीर का अलग संविधान होगा, अलग झंडा होगा, अलग व्यवस्थाएं होगी, स्पेशल स्टेटस दिया जाएगा। ये पहली बार हुआ था, उसका जिक्र भी कर लेते, क्योंकि ये तो वही चाहते हैं। Rahul Gandhi को कहना चाहिए कि ये जो जम्मू कश्मीर आपका दिख रहा है और थोड़े दूर आगे जाने पर, Anantnag से आगे जाएंगे, बारामूला के इलाके में जाएंगे, वहां से फिर जो शुरू होता है बॉर्डर एरिया, उस बॉर्डर एरिया को बनाने के लिए पहल किसने की थी? क्या पाक अधिकृत कश्मीर पहले से ही पाकिस्तान के कब्जे में था, या फिर इन्हीं के ये जो नेहरू परिवार के अंतिम चिराग थे? ये कहा जा सकता है इसलिए क्योंकि जवाहरलाल नेहरू के बाद इन लोगों ने नेहरू सरनेम लगाना छोड़ दिया। मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, और जवाहरलाल नेहरू के बाद उनकी बेटी इंदिरा नेहरू नहीं हुई, इंदिरा प्रियदर्शनी हुई और फिर इंदिरा गांधी हो गई। उसके बाद तो राजीव गांधी और Rahul Gandhi आ रहे हैं। तो ये जो उन इन लोगों ने नेहरू सरनेम हटाया, इसके पीछे की भी कहानी यही लोग बताएंगे। लेकिन फिर भी इतना तो है कि नेहरू परिवार के जो अंतिम सरनेम लगाने वाले व्यक्ति थे, ये जवाहरलाल नेहरू के ही कारगुजारी थी कि आज पाक अधिकृत कश्मीर देखना पड़ रहा है। ये चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं, देखो कश्मीर, कश्मीर की बात नहीं करेंगे, लेकिन ये जरूर बताएंगे देखो हमने पाकिस्तान को तोड़ दिया, बांग्लादेश बना दिया, श्रीमती इंदिरा गांधी के शासनकाल में ये हुआ, लेकिन ये नहीं बताएंगे कि हमने हिंदुस्तान को कब तोड़ा। ये चीन का आक्रमण हुआ तो लद्दाख के क्षेत्रों में आज इतना विवाद चल रहा है, ये किसके समय में हुआ? वो भी तो जम्मू कश्मीर का इंटीग्रल पार्ट था। आज लद्दाख अलग यूनियन टेरिटरी बन गया है, लेकिन वो भी तो जम्मू कश्मीर में ही था। जम्मू कश्मीर का एक पूरा हिस्सा आप लोगों ने अपने कॉन्स्पिरेसी के स्तर पर भेज दिया, पाकिस्तान को दे दिया। क्यों? क्योंकि युद्ध चलते रहता, एलओसी बनाने की क्या जरूरत थी। ये नेहरू ने खुद ही एक्सेप्ट किया है कि हमने गलती कर दी थी यूएन में इस मसले को ले जाकर। मुझे लगता था कि अगर यूएन में इस मसले को ले जाएंगे तो अमेरिका और ब्रिटेन, ये दो देश जो है हमारा समर्थन करेगा। ये उन्होंने अपनी बहन को लिखा है लेटर में, ये ऑन रिकॉर्ड है, कोई ऐसे दूसरे लोगों का आरोप नहीं है। नेहरू ने एक्सेप्ट किया था कि हमने गलती कर दी थी। गलती क्यों कर दी थी? क्या उस समय आपका दिमाग चलना बंद हो गया था, या आपने ये सोच रखा था कि पाकिस्तान से जितना ये दिन तक युद्ध चलेगा हिंदुस्तान के मुसलमान उतना क्रोधित होंगे? क्योंकि आप लोगों को तो हिंदुस्तान के मुसलमानों की चिंता थी कि यह इन लोगों को यहां पर बसाए रखा जाए। जब भारत और पाकिस्तान दो देश, ये बना ही था कैसे? भारत से अलग करने के लिए सबसे बड़ी पहल जो की गई थी वो धर्म के आधार पर था। ऐसा नहीं था कि किसी दूसरे मुद्दे पर इसके कुछ क्षेत्रों को अलग करके या विकास के मुद्दे पर या वहां के दूसरे संसाधनों के मुद्दे पर आपने एक नया देश बनाने की मांग की थी। इन लोगों ने नया देश बनाने की मांग ही की थी धर्म के आधार पर। तो फिर यहां उस धर्म के यानी मुस्लिमों को हिंदुस्तान में पालने के लिए इतनी व्यवस्था करने की क्या जरूरत थी? तो ये तो जवाब कश्मीर में देना चाहिए Rahul Gandhi को कि जितने पाप Congress के समय में कश्मीर के अंदर हुआ। इन लोगों ने पूरे घाटी के क्षेत्र से हिंदुओं को मार मार कर भगा दिया, वहां आतंकवाद पन पाया और इन्हीं के कमजोर लिपलिपे नीतियों का नतीजा है कि कश्मीर में प्रॉक्सी वार शुरू हुआ। पाकिस्तान वहां आतंकवाद भेजने लगा। अगर आतंकवादी नहीं भेजता, अगर इन लोगों ने पहले से कोई ऐसा हार्ड एक्शन लिया होता कि पाकिस्तानी आतंकवादी आ रहा है तो उसका पुरजोर जवाब देना चाहिए। ये कागजी शेर बने रहे, जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस देते रहे और जम्मू कश्मीर में घाटी के क्षेत्रों में हर गांव आतंकियों का अड्डा बनता रहा। यहां पर आतंकी इनकाउंटर में मारा जाए तो उसके पीछे पीछे हजारों लोग उसके जनाजे में शामिल हो और सरकारें कुछ न कर पाए। ये तो जम्मू कश्मीर के Statehood का नतीजा था। वहां पर आर्मी वाले डरते थे इस बात के लेकर कि यहां की जो राज्य सरकार है वो किसके साथ है, आतंकियों के साथ है। हम कोई कार्रवाई करते हैं उसके बाद जम्मू कश्मीर की पुलिस है जो हमारे खिलाफ एफआईआर दर्ज करती है। अब इन लोगों को जम्मू कश्मीर पुलिस के साथ काम करना पड़ता था, तो ऐसे में कश्मीर की सरकार क्या करेगी इसे देखकर ही ये आगे एक्शन लेते थे। अब ये चाहते हैं कि पूर्ण राज्य का दर्जा जम्मू कश्मीर को फिर से मिले, यूनियन टेरिटरी और विथ असेंबली और फिर पूर्ण राज्य के दर्जे में अंतर क्या है, ये Rahul Gandhi स्पष्ट तरीके से कहें। जो आप कह रहे हैं कि जनता के डेमोक्रेटिक राइट्स को छीना जा रहा है, दोनों में अंतर क्या है? पार्लियामेंट का चुनाव वहां भी होता है, सांसद वहां से भी आते हैं, असेंबली का चुनाव वहां भी होगा और वहां भी विधानसभा गठित होगा, वहां भी मुख्यमंत्री बनाए जाएंगे, वहां विधायक अपने क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करेगा, वहां भी लोकल बॉडी इलेक्शन होता है, डीडीसी वहां भी है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी का वहां गठन किया गया है, यानी त्रिस्तरीय जो चुनावी प्रक्रिया है, ये व्यवस्थाएं, यानी कि नीचे के लोकल बॉडी चुनाव होंगे, असेंबली का चुनाव होंगे और फिर पार्लियामेंट का चुनाव होगा। तो ये जो त्रिस्तरीय व्यवस्था है वहां भी लागू है। केवल अंतर क्या है? अंतर यही है कि वहां के नेतृत्व के ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता, न तो महबूबा मुफ्ती के ऊपर विश्वास किया जा सकता, न ही फारूक अब्दुल्ला के परिवार के ऊपर विश्वास किया जा सकता। इनके परिवार में गद्दार पैदा हुए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। फारूक अब्दुल्ला हो या फिर इनके पिता शेख अब्दुल्ला हो, शेख अब्दुल्ला बड़े कॉन्स्पिरेसी के तहत जम्मू कश्मीर में सीधे आंदोलन करने लगे।
क्या किया उन्होंने? शुरुआती दौर में यह देखा कि जम्मू कश्मीर में अगर सीधे तौर पर हम इस बात के लिए आंदोलन करेंगे कि यहां के राजा को हटाना है तो उस समय सरकार हमारा साथ नहीं देगी। यानी सरकार का मतलब उस समय दिल्ली की सरकार की बात होती थी। उस समय जब प्रिंसली स्टेट है जो भारत के साथ मर्जर हो रहा था उसका, तो उस समय इन लोगों ने इस बात के लिए आंदोलन नहीं किया कि हमें राजशाही खत्म करना है तो यहां किसकी सरकार बनेगी। इन लोगों ने देखा कि अभी डेमोक्रेसी की बात करते हैं, अभी यहां पर राजतंत्र को हटाने के लिए बात करते हैं ताकि सरकार यानी कि दिल्ली से हमें सहयोग मिले। ये पहला स्टेप उन्होंने उठाया। फिर जब उस पर निर्भरता हुई तो फिर उसने क्या किया, अचानक से धीरे धीरे रुख बदला कि जम्मू कश्मीर तो अब पाकिस्तान के पीछे चलना चाहिए, क्योंकि उस समय तक घाटी के क्षेत्र के मुसलमान इस बात के लिए तैयार हो गए थे कि नहीं नहीं भारत में नहीं पाकिस्तान में जाना है। तो इसलिए उसने उस जगह पर कॉन्स्पिरेसी की। यही फारूक अब्दुल्ला मुख्यमंत्री था और उस समय टिपलू की हत्या हो रही थी, जज की हत्या, पुलिस वाले की हत्या, आतंकवादियों का मनोबल ऐसा बढ़ गया कि उस समय हिंदुओं को वहां से भगाया जा रहा था। फारूक अब्दुल्ला चुपचाप बैठकर देख रहा था। और आज भी कई इंटरव्यू फारूक अब्दुल्ला का देखिए, जैसे ही कश्मीरी हिंदुओं की बात आती है 1992-3 की, तो वो माइक पटक कर भाग जाता है क्योंकि उसके पास उसका जवाब नहीं है। तो उसी पीढ़ी में तीसरे उमर अब्दुल्ला है। कैसे विश्वास इन लोगों पर किया जाए जो अलगाववादियों का साथ देता है, पाकिस्तान की भाषा बोलता है। उसी तरीके से महबूबा मुफ्ती जो पूरे इसके परिवार को देखिए, मुफ्ती मोहम्मद सईद को बड़ा आदर संस्कार के साथ यहां पर केंद्रीय गृह मंत्रालय दी गई थी। गृह राज्य मंत्री रहते हुए क्या किया, अपनी बेटी का अपहरण, आतंकवादियों को छुड़वाया। और आज भी महबूबा मुफ्ती कौन सी भाषा बोलती है? महबूबा मुफ्ती का संपर्क उन्हीं लोगों के साथ है। गलती से भारतीय जनता पार्टी ने उनके साथ गठबंधन कर लिया, पछताना पड़ा, बाद में गठबंधन तोड़ना पड़ा। तो ये स्थिति इन परिवारों के, इस पर विश्वास नहीं है। Congress का भी कोई मुख्यमंत्री बनेगा उस पर भी विश्वास नहीं है कि ये अगर पूर्ण राज्य का दर्जा होगा तो ये लोग भारत की सेना के साथ रहेगा या पाकिस्तान के साथ खुफिया मीटिंग करेगा।
तो कैसे Rahul Gandhi पे भी भरोसा किया जा सकता है, क्योंकि जिस तरह का वो बयान दे रहे हैं, पुरानी चीजों को उठा रहे हैं, ऐसे में तो लग रहा है कि Rahul Gandhi आतंकियों का समर्थन ज्यादा कर रहे हैं, इन सब चीजों को बढ़ावा दे रहे हैं।
यह पहली बार नहीं है। कश्मीर के मुद्दे पर तो Congress की यह स्ट्रेटजी रही है और Rahul Gandhi जो बोलते रहे हैं उस तो पाकिस्तान ने उसका इस्तेमाल किया सबूत के तौर पर। आप 2019 की बात देख लीजिए, जब जम्मू कश्मीर से विशेष राज्य का दर्जा छीना गया और उसके बाद पाकिस्तान गया यूएन में, तो पाकिस्तान ने सबसे बड़ा सबूत क्या रखा था कि देखिए हिंदुस्तान के अंदर जो सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी है Congress, वो कह रही है कि ये असंवैधानिक है, इससे मुसलमानों के अधिकार छिन जाएंगे, ये मुसलमानों के साथ नाइंसाफी है, अल्पसंख्यकों के साथ नाइंसाफी है। ये सारे सबूत तो यूएन में दिया था वही पाकिस्तान की सरकार ने, लेकिन फिर भी Rahul Gandhi को नहीं लगा, Congress को नहीं लगा कि हम पाकिस्तान के लिए हथियार बनते जा रहे हैं। और फिर वही चुनावी रैली में ये नेशनल सिक्योरिटी का जहां तक मसला है, Rahul Gandhi को ये समझना चाहिए कि हम बॉर्डर स्टेट में जा रहे हैं, उस जगह पर जा रहे हैं जिसका विवाद अभी कुछ दिन पहले ही पाकिस्तान ने कहा था, जब भारत की तरफ से कहा गया कि ये जम्मू कश्मीर कोई अंतर्राष्ट्रीय विवादित मुद्दा नहीं है, तो पाकिस्तान झट से प्रतिक्रिया देने लगा कि नहीं नहीं ये द्विपक्षीय नहीं हो सकता, ये तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये विवादित जगह है ही, ये भारत और पाकिस्तान के बीच का मसला हम अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म पर ले जाएंगे। भारत कभी से एक्सेप्ट नहीं करता, नेहरू के समय के बाद से नेहरू ने एक्सेप्ट किया, आज भी हम उसका भुक्तभोगी बन रहे हैं। और उन्हीं के परिवार से Rahul Gandhi जैसे एक व्यक्ति आए जो फिर से कश्मीर के अंदर आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। इनकी पार्टी से जो नेता चुनाव लड़ने वाले हैं और जिनके सीट का अनाउंसमेंट हुआ है, उसमें 20% ऐसे नेता घाटी के क्षेत्रों का है जो कि सेपरेटिस्ट मूवमेंट से जुड़ा हुआ रहा है, जो अलगाववादी रहा है, जिसके पास कोई चारा नहीं रहा, तो फिर ये जुड़कर Congress, पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ जुड़कर ये डेमोक्रेटिक तरीके से वही एजेंडा अपना रहा है जैसे कि कम्युनिस्ट पार्टियां हिंदुस्तान में की। कम्युनिस्ट पार्टियों ने कहीं भी दुनिया में डेमोक्रेसी को एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन हिंदुस्तान में देखिए, हिंदुस्तान में इनकी चालाकी, इनको लगने लगा कि बिना चुनाव के, बिना पार्लियामेंट में घुसे हुए हम कुछ कर ही नहीं सकते। ये आंदोलन आंदोलन, ये घटनाएं, ये जो वारफेयर सोसाइटी बनाने की कोशिश, ये सब कुछ नहीं चलेगा, तो डेमोक्रेसी का रास्ता अपनाया। आज देखिए जितनी वामपंथी पार्टियां हैं वो कैसे कॉन्स्पिरेटर बनी हुई रहती है। तो इसी तरीके से Rahul Gandhi के साथ वही लोग जुड़ा हुआ है और जो इन्होंने LG के ऊपर आरोप लगाया है, LG एक संवैधानिक पद है, LG वहां पर नियुक्त किए गए हैं, वो पॉलिटिकल पद नहीं है। गवर्नर प्रेसिडेंट के ऊपर आप बात करेंगे, ये गवर्नर ही लेफ्टिनेंट गवर्नर है वहां के, और वो एक संवैधानिक पद है, उसे कहा जाता है किसी पार्टी पॉलिटिक्स से मतलब नहीं है। लेकिन फिर भी आप LG की बात कर रहे हो कि वो राजा हैं और वो यहां पर क्या कर रहे हैं, यहां के लोगों की संपत्ति खींच खींच कर दूसरे लोगों को दे रहे हैं। अब जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस की बात ही Rahul Gandhi ने इनडायरेक्टली कहा है कि वहां जमीन नहीं खरीद सकते।
ये कैसी घटिया पॉलिटिक्स रही है, जबकि पूरे दुनिया में ये माना जाता है जहां इस तरह के डिफरेंसेस हो वहां पर आप डेमोग्राफी को चेंज करने की कोशिश करो, क्योंकि जम्मू कश्मीर में जो आतंकवाद फैला है उसमें सबसे पहले स्ट्रेटजी इन लोगों की यही थी कि अगर गांव-गांव से हिंदुओं को नहीं भगाओगे तो फिर उस गांव में आतंकवाद पनपेगा नहीं, हमें सपोर्ट नहीं मिलेगा। हम गए किसी मुस्लिम के घर में और पड़ोस का एक हिंदू फैमिली है, उसने पुलिस को कॉल कर दिया, आर्मी को कॉल कर दिया, तो फिर तो हम पकड़े जाएंगे। इसलिए पूरे के पूरे गांव में सिर्फ मुसलमान ही होना चाहिए जो हमारा न विरोध करे और न हमारे लिए कोई सूचना दे हमारे खिलाफ। तो ये इन लोगों की स्ट्रेटजी थी। अब स्ट्रेटजी तो बदलनी चाहिए, डेमोग्राफी चेंज होगा तो फिर आतंकवाद पर प्रहार किया जा सकता है। जैसे चीन, चीन को देखिए, इस तुर्क, तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट चला रहा है और वहां पर क्या किया चीन ने, हान वंशियों को ले जाकर रखना शुरू कर दिया। अब वहां का जो पूरा पॉपुलेशन है इतना मिक्स हो गया है कि अब ये तुर्किस्तान मूवमेंट के लिए इन मुस्लिम आतंकी संगठनों को हर जगह पर ढूंढना पड़ता है कि हमारे बीच कोई ऐसा नहीं हो जो उन लोगों के साथ काम कर रहा हो जो चीन के खुफिया एजेंसी हैं। ये स्ट्रेटजी चीन की है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि हमारा दुश्मन मुल्क अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो हम उसको देखकर सीखे नहीं, सीखना चाहिए। चीन ने जो किया है वो पूरे दुनिया के लिए एक मिसाल है कि वहीं पर एक ऐसी जगह है जहां मुसलमानों ने हंगामा करना शुरू किया, इसको मस्जिद आने से रोक दिया, इसको पूरी तरीके से दाढ़ी रखने पर प्रतिबंध लगा दी, ये कुरान नहीं पढ़ सकते, ऐसी स्थिति कर दी। फिर भी दुनिया का कोई भी इस्लामिक देश नहीं है जो चीन के खिलाफ खड़ा हुआ है। तो इसलिए Rahul Gandhi वहां पर न केवल ये विशेष राज्य के दर्जे की बात कर रहे हैं, बल्कि ये कह रहे हैं कि अभी भी घाटी के क्षेत्र में केवल मुसलमान रहेंगे, हिंदुओं को पुनर्स्थापित न करो, दूसरे जगह से यहां पर कोई कंपनी ना लाओ, दूसरे जगह जो दूसरे जगह कश्मीर से बाहर के क्षेत्र में कोई बिजनेसमैन वहां जाकर बिजनेस ना करे, यानी कि एक हिंदुस्तान के अंदर फिर से कश्मीर ऐसा जगह बनी रहे जहां पर हिंदुस्तानियों के लिए प्रवेश वर्जित कर दिया जाएगा। ये Rahul Gandhi का एजेंडा है। इसलिए इस बार की रैली के बाद ही अब नजर उनके ऊपर है कि इसके खिलाफ क्या किया जाना चाहिए, और ये शुरुआत हो चुकी है। LG से पंगा लिया है तो LG ने शुरुआत भी कर दी है।
बिल्कुल लगता है दिल्ली में जो केजरीवाल LG के साथ पंगा लेते हैं वही आदत हो गई है। लेकिन जो आप Rahul Gandhi के मुसलमान प्रेम को लेकर आपने जो समझाया, लोग इसीलिए कटाक्ष भी करते हैं कि Rahul Gandhi परफेक्ट पीएम जो है वो पाकिस्तान के बन सकते हैं। लेकिन सर इसी बीच आज एक तस्वीर सामने आई, क्योंकि Vinesh Phogat का Congress के साथ कितना प्रेम है वो तो जग जाहिर है, और ये बात पे मोहर लगा रहा है कि जिस तरह से Rahul Gandhi ने Vinesh Phogat और Bajrang Punia से मुलाकात की, उनका टिकट कंफर्म हो चुका है।
देखिए, अब तो मुहर लग गई कि ये पूरी तरीके से जीजा साली संघर्ष आंदोलन जो था, ये संघर्ष आंदोलन Congress प्रायोजित था। दीपेंद्र हुड्डा ने पूरा तैयार किया था इसके लिए खाका, और ये लोग जो फोगाट परिवार के लोग हैं, Vinesh Phogat और बबीता फोगाट। बबीता फोगाट पहले आती है भारतीय जनता पार्टी में राजनीति करने के लिए, वो चुनाव लड़ती है, हार जाती है। इन लोगों को लगता है कि फोगाट परिवार में दूसरे लोग जो हैं वो दो तरह से यहाँ पर सरवाइव कर सकते हैं, क्योंकि अब इनके परिवार के सारे लोगों का कुश्ती का कैरियर खत्म होने वाला है। अब ये धीरे धीरे वहां से आउट होंगे, जैसे Vinesh Phogat ने भी घोषणा कर दी कि हम संन्यास लेने वाले हैं। अब ऐसी स्थिति में इन लोगों को लगा Congress के साथ मिलो, कुश्ती संघ पर कब्जा करो, एक राजनीति का नया अड्डा, और दूसरी तरफ डायरेक्ट पॉलिटिक्स में आओ। इसके लिए दीपेंद्र हुड्डा ने इन लोगों की मदद की, प्रियंका वाड्रा से मीटिंग हुई और फिर इन लोगों ने आंदोलन शुरू किया। अब उस पर मुहर लग गया है कि जो बात चल रही थी उसमें कोई गलत बात नहीं थी कि इन लोगों ने Congress के समर्थन से बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ आंदोलन किया था और आज ये राजनीति में आकर यहां पर हरियाणा में दिखा दिए कि हम उनका मकसद क्या था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि Rahul Gandhi जो चाह रहे हैं, जो सोच रहे हैं कि ये Bajrang Punia और Vinesh Phogat ये दोनों मिलकर अब नया नैरेटिव क्रिएट कर देंगे। अब इनके Congress में एंट्री के साथ ही इनके आंदोलन का सच्चाई पता चल गया। तो वहां पर हरियाणा में भी इस बात की चर्चा है कि ये दोनों अपने फायदे के लिए आंदोलन कर रहा था, इसलिए इसका विरोध भी उसी स्तर पर होगा जैसे पहले से जो किसान आंदोलन हुआ हरियाणा में, लोगों ने पंजाब से आए उन किसान नेताओं के पीट पीट कर भगा दिया, उसी तरह से इनके भी हर जगह पर विरोध होना है, क्योंकि इन लोगों ने अपना मकसद बता दिया है।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Rahul Gandhi आज जम्मू कश्मीर के दौरे पर पहुंचे, चुनावी रैली को संबोधित की और उससे पहले Rahul Gandhi ने Vinesh Phogat और Bajrang Punia से मुलाकात भी की। मुलाकात के बाद अब ये कंफर्म माना जा रहा है कि दोनों पहलवानों की टिकट पक्की हो सकती है। Congress की टिकट पर Vinesh Phogat और Bajrang Punia चुनाव लड़ने जा रहे हैं। विनेश को चरखी दादरी और Bajrang Punia को Congress किसी जाट बहुल सीट से उतार सकती है, पर Rahul Gandhi के राजनीति में इस दंगल की जमकर किरकिरी भी हो रही है। तो इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।